साहस सरोका कानपूर में सीम योगी आदितनात ने 388 करोड के 272 विकास कारों का लोकारपण और शिलन्यास किया जिसमें 213.47 करोड की 122 कामों का शिलन्यास और 174.12 करोड की 150 विकास कारों का लोकारपण होना है उत्तर नडेश के कानपूर, अलीगड, आगरा, लखनो, जासी और चित्रपूट इन सभी छेत्रों में डिफेंस कोरिडोर से समंदित नोड को लेंड, बेंड और विकास के साथ जोड़ते वे भारत की रक्सा के छेत्र में आत्म निल्वर्ता के लक्स्य को प्राप्ट करने का केंडर विंडो एक बार फिर से कानपूर बनेगा इसके लिए सरकार पूरी प्रतिमदता के साथ कारे कर रही है इस कबर पर हमारे समवादाता अनिल हम से जुड़ेंगे अनिल मुखमंत्री योगी आधितनात ने कानपूर में 330 करोड रुपे की परियोजनाओं की सौगात दी है इसमें क्या कुछ शामिल है बतादू कि निकाय चुनाओं से ठीक पहले आज योगी आधितनात का आज कानपूर का दोरा था और उनका जो ये दोरा था प्रबुद सम्मिलन को के नाम साहिजूत किया गया था गर्बुद सम्मिलनन कर रहें और जो चुनाओं से ठीक पहले आछारशा पहले लागु ओने से पहले इ SURV लुपी आधितनात ने कानपूर में रख 288 पर ऐगवर है जिसमेंए 272 का विकास विकास्य कारों में का लोकारपन उब हुआ है और 213 क्रोन लगबग विकास के कारों का लोकार पड़ किया है, इसके लाबा बता दू कि सियम योगी आदितनात में कानपूर में जो विकास कार हो रहा है उसके भी बैठक की बैठक बाद उन्होंने सारे अधिकारियों को यह भी निरिदेश दिया है कि जितने भी कार रहे है वो सही समय पर और एक समय अबदी में ही पूरा किये जाए इसके लाबा बताता चलू कि जिस हिसाब से कानपूर में पुलिस प्रशासन का काम कर रहा था तो कहीं ना कहीं योगी ने उसको साराना की है और साराना के बाद जिस हिसाब से नगन निगम द्वारा कानपूर के तो आज एक कैमरे के सामने जो चेड़ते हुए पाए जाएंगे, दूसरे कैमरे भागते दिखेंगा, तीसरे कैमरे में पुलीस उनको धेर कर देगी, तो कहीं ना कहीं उत्तरप्रिस की सराती तक्त्व हैं उनको लेकर बड़ी बात कही है, इसके लाबा कानपूर में जो विक जो कि पूरे सहर का जो कच्रा था गंगा नदी में डालता था, तो कहीं ना कहीं उन्होंने प्धानमंति नायन मोधी की बढ़ाई करते हैं इस नाले में पहले कभी पानी जाया करता था, लेकिन नायन मोधी की निती के तरह तब वह उसे एक सेलफी पॉइंट बन चुका है इसके लाबा जितने भी लोकारपण किये उन्होंने एक समय अबदी का अधिकारियों को दिया कि एक समय अबदी में ही काम हो ताकि आगे के काम हो सके और इसके लाबा उन्होंने बताया कि हमारे दो मंत्री जो के विदेश में रोड़ सो करेंगे, रोड़ सो में वहां का ज अधेल शामिल है मता दूप कि इसमें बहुत सहते से एंग जो इसमें किये गए है जिसमें लॉन टेनिस बेड्मिंटन है और तरहांगी है इसके लाबंगा बहुत सहे गेम हैं जिसमें योगी इसका लोकर आपिए तो और कहीं ना कहीं माना जाए कि यह जो अगूराउंड न् मोदी जी के ट्रीम पोजेट की चलते काम किया गया और कहीं न कहीं जो इस्पोर्ट हब था मोदी जी के एक सपना था कि कानपूर में एक बड़ा हब हो लगबग प्रतेक वर्स एक हजार खिलारी कानपूर से निकले जो के देश-बि-देश में नाम करें जिसके चलते मोदी कानपूर में बहुत बड़ी बात बोली कि उन्होंने जो कानपूर का एरपोर्ट है पिछले कई समय से पढ़ा हुआ था जिसके कानपूर को एक बहुत जरुवत थी और एक काम पूरा प्रेंडिंग पढ़ा था लेकिन योगी जी ने आज उसको भी उसका भी लोकार इसे सपर्ट हब में जितने भी प्लेयर्स से जो गरीब तबके के लोग है उनके लिए फ्री रखा गया है बाके अट अलग अलग तबके कि हिसा रखी गई लेकिन जो भी निचले कर तबकेक लोग जो लोग जिन बच्छों को खेल का कापी सौख है और आगे खेल में बवी से देख रहे हैं उसको लेके योगी जी ने कानपुर में बैठा के थी और कहीं न कहीं मोदी जी का भी बड़ा सपना था इन सप्विजों के लिए को कि कहीं न कहीं मोदी जी की विरूची एक इस पोर्प में और लोगों के उत्तर पदेशा औभारत के बच्चे अगर इसपोर्ट में जाएंगे और इंटरनेशनल लेवल पर नाम करेंगे तो कहीं न के कानपुर के लिए कि बड़ी बात होगी जिसके चलते कहीं न कहीं योगी जी का एक ड्रिम पोजेक्ट है, जो फीस है, जो नीचे तब के लोग है, जो पैसे देने में उतने सक्षम नहीं होते हैं, उनके लिए फिरियो पोश्ट किया गया है और पूरे कोचेश प्रवाइड करा जा रहे हैं, और लगबग एक हजार अपके शक्षम बार्ष बारष बत्षय को निकन लेकी संस्बावना है जिसमें इस्पोर्ट में अ लॉं टेहन चिए बाद मैं टोन आड्म और थारा कर दोदीर Norma के लिए और Teraнибудь आजके लिए झाले कि लिए इस डिनित नीभल्य मीले यहार स्मे पैस्टमिलेया है जिसमें उप्चुनाओं में सपा के बढ़िया प्रदर्संग ने जहां चाचा शिवपाल यादव के कद को बढ़ाया तो वहीं दूसरी तरफ रामपुर में हुई हार के बाद आजम खान की माथे पर चिंता की लकीरे और गहरी हो गई हैं बता दें सिवपाल की तो शिवपाल यादव ने सपा के गड़ को बचाने के लिए पूरी जी जान लगा दी थी और वो उसमें सफल भी रहे शिवपाल यादव की प्रसपा का छई साल बाद सपा में विलै होने के बाद अब ये सुर्थ तेज हो गए हैं कि आखिर सपा में उ वादाता विवेक हम से जुड़ेंगे विवेक उपचुनाव में सपा ने बैतरीन दमखम दिखाया है सपा को सिवफपाल का साथ मिल गया कितनी मजबूती मिलेगी इससे सपा को देखे में वरी उपचुनाव के प्रडराम वाले दिन समाजवादी पार्टी और प्रगतिसी समाजवादी पार्टी का जो विले हुआ है उससे प्रदेश की राजिती में एक नया टर्निंग पॉइंट आ गया है क्योंकि हम जान रहा है कि मैंपूरी का जो लोगसभा का उप उनकार मतों से यहां पर समाजवादी पार्टी जीती है टिमपल याद mention से प्रतियासिती और एतिहासिक जीच समाजवादी पार्टी के लिए है ऐसे में रिजल्ट वाले दिनी सपा और प्रसपा का विले हो जाना ये उत्तर प्रदेश की राजनीती में ट्रणिंग समाजवादी पार्टी के लिए अच्छा संकेत है वहीं अगर बात की जाये तो जो मुख्य विपच्छी पार्टी है सपा की प्रदेश में भारती इतना पार्टी उसके लिए ये थोड़ा सा थोड़ा सोचने का विसा है कि इस जो विले हुआ है जो स्वीपाल यादों जो व उट मांगे हैं गाउं गाउं में जाकर चुमा परचार किया है अपनी बहु के लिए उट मांगे है स्वर्गी नेता जी के लिए उट मांगे है और जिस सीट से वो जसोन नगर से विदायक है अकेले वहां से ही डिमपल यादों करीब एक लाग दस अजार से ज्यादा तपूर योगदान है और उनके विले होने के बाद इस्तिया और बदल जाएंगी और जो भी लोग चाचा भतीजे में इसके पहले दूरियां रिष्टे में खराबी बताते रहे हैं दूरियों को बढ़ाते रहे हैं उन लोगों को भी परदे की पिछे चिन्नित किया रहा ह बिवेक अगर हम आजम खान की बात करें तो आजम खान ने रामपूर की सीट गवा दी है जिससे अब उनकी चुंता भी काफी बढ़ गई है तो क्या लगता है कि आजम खान की आगे क्या कुछ रणीती हो सकती है देखिए रामपूर की सीट अकेले आजम खान ने नहीं गवाई है समाजवादी पार्टी ने गवाई है हमें कहना हुआ कि समाजवादी पार्टी की वहां पे रामपूर की सीट पे हार हुई है खेर रामपूर पे तो आजम खान का गड़ माना जाता था वो यहां से लगत जो अच्छी पकड़ है लेकिन इस उप्चुनाव में जो फुना हुआ खिले स्यादों भी कह चुकी है कि रामपूर का जो उप्चुनाव था जो बाइलेक्षन था वह एक तरह से कह सकते हैं कि प्रसासन ने इतना जोर लगाया भारती जंदा पार्टी के लिए वोट मांगे गए ऐसे आरूप लग रहे हैं वहां पर निस्पच चुनाव नहीं हुआ है ऐसे आरूप लगए है तो जिस वज़े से समाजवादी पाटी वहां से हारी और यह बड़े आरूप वहां से लगाती रही है तो यह आजम खान की राजनिती को एक थोड़ा सा ठेस्त पहुचा है और जो परदेश में उनकी कूवत थी आरूप खान की वह थोड़ा सा धरसाई होती दिख गई है लेकिन आने वाले जो आंचुनाव है दोजाए चौबिस में आजम खान के जो जो गड़ है अभी वहां पर उनके खारी करता है उनके लोग है तो समाजवादी पाटी जो ह में चर्चा होने लगी है कि कया खलेश यादव सुपाल सिंग यादव को नेता प्रतिपक्ष बना सकते हैं इसको लेकर क्या कुछ जानकारी है देखिए जब उनसे सवाल पूछा गया मैंपूरी में इस बात को लेके कि क्या बड़ी भूम कैसी पाल यादव की रही थी तो उन्हेंने मुस्कुराते ही वे इस बात को टाल दिया क्योंकि समाजवादी पाटी वो इस तरीके से बिल्कुल भी नहीं कि अपने पत्ते पहले खोल दे जिस प्रकार से भारती जंदा पाटी वो अपने पत्ते लाश तक नहीं दिखाती है तो समाजवादी पाटी भी इन चीजों को पैचान गई है और अपने पत्ते खोल रही तो अभी कोई आधिकारी बयान समाजवादी पार्टी की तरफ से, राष्ट्रिया अखले स्थ्यादों की तरफ से नहीं आया है, लेकिन ऐसी चर्चाय चल लही है कि उनको विदायक दल के जिम्मेदारी दी जा सकती है, संगठन में बड़ी जिम्मेदारी दी आ सकती है, या पिर विदान सावा में नेता विपच्छ का जो महत्वपूर पद होता है वो उनको दिया रहा सकता है में उरी धने बाद भी वेक तमाम जानकारियों के लिए उत्यप्रदेश की तीन सीटो पर हुए उपचुनाओ के नतीजे आ चुके हैं मैंपूरी औ ख़तौली उपचुनाओ में सामाजवादी पार्टी गट बंधन ने जीत दर्च की है वही रामपूर में बीजेपी ने जीत दर्ज की है, खताउली में सपा गटबंधन से आरेलडी के पृतियाशी मदन भाईया ने चुनाओ में जीत दर्ज की है जीतने के बाद उन्होंने चंदर शेखर आजाद से मुलाकात की है मदन भाईया ने जीत पर कहा खतौली की जनता का धानेवाद है और यह गटबंधन की जीत है जिसमें विशेश तोर से भाईचंदर शेखर की आजाद सामाज पार्टी का बहुत महतपूर योगदान है और 2024 के लिए एक नीव पढ़ चुकी है जो आगे सफल साबित होगी इस बयान के अधार पर अब नई चर्चा शुरू हो गई है इस खबर पर हमारे समवाद दाता सुहानी हम से जुड़ेंगी सुहानी सपा गटबंधन से आरेलडी परतियासी मदन भाईया ने चुनाओ में जीत दर्च की थी इतने के बाद उन्होंने चंदर शेखर आजास से मुलाकात की है तो यह मुलाकात की सोर इशारा कर रही है तो अब को बता दे कि उत्तरपरदेस में जो उप्चुनाओ के जो परड़ाम जो रिजल्ड आ चुका है जो की मैनपूरी और जो खतौली में यहाँ पे सपा की जीत हुई है रामपूर मही बासपा की जीत हुई है तो अब तो बता दे कि यह एक बासपा के लिए एक बुरी खबर है लेकिन कहीं ना कहीं जो बासपा के एक सीख मिलेगी मेंस लिएक बता लेंगी लेकिन जो वहां के छाफ तरपा को लगता था कि यहाँ प्पार उसे अपनी सरकार अध्य में और कई मनसा दिये हैं हैंसाथर में निया को मन आताatti हो सपा और के घठ बंदन की जीत हुई है सावत टूर पर यहीं कहना है कि यह जीत है वह गटबंदन की जीत है और यह जह गटबंदन है वह आगे 2024 कक रहेगी यह घास टॉर पर पी संदेश दे मैं और यह तर उनके नई चर्चाहों की रूप में आ रही है आपको बता दे कि आगे भी जो ये 24 के चुनाव को वेकि उनका साथ रहा कहना कि भासपा जो यूप चुनाव है वो कह रही थी कि 24 के लिटमस्टेस के रुपे देखा जा रहा है तो उन्होंने इसी बयान पर उनको तंज कस्ते हुए कहा कि जो ये हमारी गटबंदा निये डुलाकात की है कहीं न कहीं छंद्रसिखार राजात Conference को दलित का नेता कहा जाता तो कहीं सपा बइस्पी के वोटबेंक पर सेंध हमारी की तयारी में कि जी sự उनको अब बताते मुरी की वोटबेंक का सेंध का तो एक क्योंकि कि वह देख रहे हैं कि जो हमारे गटबंदन हुआ है उससे हम जब जीत रहे हैं तो कहीं न कहीं एक तरफ से वह अपने हाथ बढ़ाते बहस्पा की तरफ दिख भी रहा है लेकिन अपनी ये रड़नीती जो है वह पूरी तरह से वह निकाय चुनाव में भी चंदरशेकर कि खतावली में साथ तरफ इसलिए यहां पर जो राजकुमारी स्यानी की हार हुए एक बड़ी हार क्योंकि वहां पर मुखमंत्री योगी आधितनात में भी वहां पर सभाय की थी और बड़े-बड़े निताय भी जाके वहां सभाय की तो एक तरफ से देख रहा है कि हार मि परहत बढ़ाने के लिए अपना हाथ बढ़ा सकते हैं और यह साफ तरफ पर यह दिख भी रहा है धन्यवास वहानी तमाम जानकारियों के लिए फरुखबाद में करणी सेना ने सपानेता और पूर्वुपाध्यक्ष देवेंद्र सिंग उर्फ जग्गु यादव के खिलाप मोर्चा खोल दिया है करणी सेना ने आरोप लगाया है कि सपानेता ने करणी सेना के कारकरता के भाई को घर बुला कर पीटा है और शत्री समाज को संबोधित कर अपमान जनक बाती कही है करणी सेना के जिलाध्यक्ष मन्थन ठाकूर पदारीकारियों के साथ कोतवाली पहुचे और सापानेता के शिकायत की। उन्होंने कहा कि मुकदमा दर्ज नहीं हुआ तो करणी सेना कोतवाली के बाहर प्रदर्शन करेगी। पांच दिसंबर को यह कटना हुई कि रावन परमात जो की करणी सेना करकरता उनके छोटे भाही के संग्च जग्गु यागव जो की सपा की पूर्व चिनाद्दक्ष है और उनकी जो मामने पुराने भी पूर्व में बड़े अपराजिक रह चुके हैं उनने जो करणी सेना परमात जी की अबद्रवाजा पिलोड किया जिसकी वीडियो वायरन हो रही थी आज जब की पता नागा तो हम दोग ने ठाना कुटवानी में तहरीर वी दिये इसके निए जिसमें रावन परमात जी हैं इनके छोटे भाही का मामना है और उसमें श्वीराश्की राट पू अगर नहीं होती है तो फिर यहां कर्णी सेना धन्ना करने पर बात देव होगी इस खबर पर हमारे संबादाता गौरफ सिर्वास्तव हम से जुड़ेंगे गौरफ सपानेता दिवेंद्रे सिंग के उपर गंभीर आरोप लगे हैं कर्णी सेना ने आरोप लगाया है कि सपा ने ता ने कर्णी सेना के कारकरता के भाई को घर पर बुला कर मारपीट की है क्या कुछ पूरा मामला है पर कोई बात हुई होगी उसके बार कि चलतरों को बलाया था उसके बार वहाँ पर मारपीट हुई है तो जो तरह से वीडियो बारल हुआ है कि वहाँ पर अबर बासा को प्योग कर रहे हैं चाहिए चाहिए और आवाद की पुष्टी बहाँ पर हो गई हुआ तो इससरी रूप से यहां पर जो कहा गया है बहां पर जो गलत है वह इस तरह की निजनिये कार नहीं करना चाहिए अगर आपकी कोई पेस्टी भूमी रही हो या किसी ते एक पर नेचर रहा हो वहाँ पर किस लिए आपने पुलाया थे अभी तरह स्वस्त नहीं उपाया है फिराल यहां पर जिसके लिए मारपीट की गई है और चात्री समाज को लेकर वहाँ पर गालें दी गई हैं जो कहीं करेंगे तो यह हम बर्दास्ट में करेंगे और इसके लिए मैं तरी वहाँ पर देंगे और अगर वहां पर मुक्रमादस नहीं तो इसके लावं दनना भी देए तो गौरफ शिकायत के बाद भी इस पूरे मामले में मुकदमा दर्ज नहीं हुआ, क्या कारण है क्यों मुकदमा नहीं दर्ज हुआ? हुआ हुआ है, आप भी इस पूरी इस पूर्ण करें गया हुआ हुआ है दने बाद गोरफ तमाम जानकारियों के लिए चार बजे की चार बड़ी खबरों में इतना ही देज़ दुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रहे है प्राइम टीबी